नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक्जाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर आज की वीडियो में दो अपडेट मैं आपको दूँगा एक तो बीएड से रिगार्डिंग दूसरा एचपी जयाईटी पोस्ट कोड 939 के बारे में सबसे पहले बीएड की बात की जाए तो जो बीएड की प्रवेस प्रिक्षा होने वाली है 27 मही को उसके लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिये गए हैं दूसरी बात अगर आपने एचपी बीएड के आवेदन के समय कुछ एक इन्फॉर्मेशन गलत लिखी थी या फिर आपने कुछ इन्फॉर्मेशन गलत दी थी तो आपके पास अपनी गलती को सुधारने का यहां समय दिया गया है 31 मही तक आप अपने आवेदन में सुधार कर सकते हो अगर आपने कोई गलती की है तो अब बात करते हैं HPJIT Post Code 939 के बारे में यह भरती भी HPJIT 817 की तरह ही लटकती दिखाई दे रही है इसकी वज़ा यह है कि जूनियर ओफिस असिस्टेंट भरती गड़बडी मामले में परदेश करमचारी आयोग ने पुलिस अधिक्षक मंडी को रिमाइंडर भेजा है और रिमाइंडर में रिमाइंडर के माध्यम से यह कहा है कि आप स्टेटिस अधिक्षक ने स्टेटिस अधिक्षक ने स्टेटिस रिपोर्ट आयोग को देने से साफ इंकार कर दिया है और उनका ये कहना है कि हम इस status report को पुलिस महानिदेशक को ही सौंपेंगे जिस बज़ा से ये भरती प्रक्रिया भी लटकती दिखाई दे रही है इस बारे में आयोग ने ये कहा है कि अगर आप हमें status report शीगर दे देते हैं तो क्या परिणाम गोशित करना है या फिर इस बरती को जो exam हुआ था उसे रद करना है इसके बारे में फैंसला ले लिया जाएगा लेकिन अगर बात की जाए आयोग की तो ये बहुत कम serious है इस बरती को रद करवाने में एक्जाम को कैंसल करने के लिए ये बहुत कम दिल्चस्पी दिखा रहे हैं मतलब अगर स्टेटस रिपोर्ट आयोग को दे दी जाती है तो 100% आप ये मान कर चल सकते हो कि जो एक्जाम हुआ है वो रद नहीं होगा लेकिन फिलहाल जब तक स्टेटस रिपोर्ट मंडी पुलिस अधिक्षक के दवारा आयोग को नहीं दी जाएगी ये भरती प्रक्रिया लटकती ही आपको दिखेगी इसका हाल भी HPJIT 817 की तरह ही आपको देखने को मिल रहा है क्योंकि काफी समय हो चुका है यहां पर इस भरती के बारे में क्लैरिफिकेशन हमें नहीं मिली है तो जैसे ही कोई दूसरा अपडेट आता है इसके रिगार्डिंग की HPJIT की जो परिक्षा है वो रद होगी या नहीं रद होने के चांस काफी कम है जैसे ही कोई नए निर्णे इसमें लिए जाएंगे मैं आपको अपडेट की द्वारा बता दूँगा तो आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वेडियो में